हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो एलर्निंग अकाडमी तो आज बहुत ही इंपोर्टेंट यहां पर मैं नोटिफिकेशन दिखा रहा हूं जो कि यहां पर दीख रहा हुआ इन पॉब्लिक सर्विस कमिशन के लिए जिसमीं इजामिनेशन नोटिस यहां पर दिया हुआ है उसके लिए अनलोटिफिकेशन यहां । यहांपर दीख सकती है अपलोग यहां पर लाज़्यट दिया है इस फॉर्म को फिल करने के लिए 24 चुन 2021 तो यहांपर चुन नोटिफिकेशन है ने इसला दीफिकेशन एंड नेवल अकेडमे एग्जामिनेशन 2 जो की 2021 वाला पार्ट का दिया है यहां पर वेबसाइट भी गिवेन है वेबसाइट epsc.gov.in पर अप्लूज आगे फॉर्म फिल कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर डिस्केशन कर लेते हैं यहां पर सबसे पहले फिर्ट सबस्दिया इंजरेट एंजरेटी ऍजर्ट यहां पर सबसे एलिवेशीक विशन लेटी केंρεί। टोच यहां पर सबसे बहले जोबी फॉर्म फिल कर है नेंजिबली यहां पर देख हा है तो यहां पे the candidate applying for the examination should ensure the fulfill all the eligibility condition admission to the examination ठीक है आप आप लोगो अपना eligibility criteria अब कुछ प्रपर वे में देख लेना चाहिए उसके बाद form fill करना चाहिए अगर बाद में अगर अगर बाद में अपने लोग ना form fill कर जाए अगर eligible नहीं रहोगे तो आप लोगो disqualify हो सकते हो next यहां पर second point दिया how to apply तो इस form के लिए कैसे apply करना है यहां पर given है candidate are required to apply online by using the website upc.online.nice.in तो हां पर सब कुछ प्रपर वे में instruction दिया हो है जो कि यहां पर आप लोगो प्रपर वे में दिख रहा हो है यह पूरा instruction यहां पर given है तो है आप लोग यहां से rate कर सकते हो अदो candidate को एक photo ID भी होना चीह है अधा card, voter card, pen card, school ID कोई भी अगट हैगा तो हां पर apply कर सकते है next last date दिया है for submission of withdrawal of application form 29th of June till 6 p.m. तो हां पर 6 p.m. तक apply कर सकते है the eligible candidate should be, sorry shall be issued an e-admit card 3 weeks before the commencement of the examination the e-admit card will be made available on the UPSC website upsconline.nic.in for the being downloaded by the candidate okay तो यहां पर admit card के लिए आप लोगो यहां पर announcement type बताया किस type से कहां से download करना है तो यहां से आप लोग यह first page देख सकते हो next में दिखो अगर कोई भी अगर अगर अपने form फेल किया exam देने गए वहां पर अगर answer wrong होता है कोई भी question का तो यहां पर negative marking होगा तो यह proper में आपर already mentioned किया हुआ है तो यहां पर negative marking होगा next यहां पर next यहां पर दिया है देखो यह offline exam होता है India offline exam होता है तो यहां पर writing जो भी होगा omr street वाला रहता है यहां में लोग bubbling करते है ठीक है तो black ball पर नहीं यूज करना आप लोगो only pens with the any other color are prohibited ठीक है तो normally according to my suggestion यहां पर black ball पर नहीं यूज करना चाहिए आप लोगो next यहां पर candidates further advice to the need carefully special instruction containing appendix 3 इसी notification का जो पुरा यहां पर form है इसी के साथ में given है आप लोग आपर जाके read कर सकते है इसका जो PDF form रहेगा हो मैं वीडियो की description में provide कर दूंगा next time पर facilitation counter for the guidance of candidates और किसी को किसी भी चीज का problem होगा तो यहां से guidance के लिए call कर सकते है between this time 10 to 17 minutes 5 p.m. next mobile phone is banned तो कि mobile phone ban एक्जाम वाल में एक्षैम वाल में और वाइन अप्लोगों पता ही होगा next यहां पर और का instruction दिया यहां न चैप लिए फॉर्म करने के लिए अपलों को यहां प्लों कर सकते हैं next आप इंप्रमेशन दिया एन examination will be conducted by the union public solution commission on 5th September ठीके यहां पर जो एक्चिल में ए जम्राइब रिधा जो इनल पर देट लगाइब का चैनल पर प्रवाइब करते रहा है नुच चुछते यहां पर टेल्ग्राम चैनल जोइन कर सकते हो यहां पर डिस्क्रिप्शन में एवेलेबले लिंक उसका वहां पर हमेसा जोगी कुछ नूठिज्टान आएगा पर में प्रोड करता हूं ठीक है नेश्ट आप नेश्टनल एकाडमी में डिफेंस में जो भी यहां पर वाइकन से किस टाइब से पता है यहां पर 370 है टोटल इंक्लूड इंक्लूड इट जैसमें जी तूट टूट टूट अर्मी के लिए 42 नेवी के लिए 122 एर फोर्स के यहां टिया है ओर 28 फोर गांड डूट इसके लिए इसमें इंक्लूड है टूतल पॉर एंडव रिकांसिय पोटी बड़ा विकंसी है आपसव लोग आप अप्लाइकर सकते हो नेक्स यहां पर विक्शिस आप्र विजिनल आप बेश्टनल एंड बेदेज देपेंग जी लोग बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन है तो आप लोग याँ जस्ट रेट कर सकते हो नेक्स्ट आपे सेंटर आफ एक्जामिनेशन तो यहां पर एक्जामिनेशन सेंटर कहां कहां होने वाले यहां पर प्रॉपर में बताया है अल्रडी तो उसी टाइप सब लोगो फॉफ कंबिशन के इलिजीबिलिटी के लिए लिए आपर जब सह पहले नाशनलिटी इंडियन नाशनलिटी होने चील है या फिर बहुत ही इंपोर्टेंट यह इसके लिए ये अट्री वीडियो Clearly हमै यहाँ पर age limit, sex और marital status यहाँ पर बता है यहाँ पर unmarried होना चाहिए सबसे पहले unmarried male candidate ही apply कर सकते है जो कि born, किसके भीच में born होना चाहिए 2nd January 2003 2nd January 2003 and 1st January 2006 इसके भीच में अगर born है तो आप लोग apply कर सकते हो अधर वाइस apply नहीं कर सकते है और unmarried भी होना चाहिए नेक्स तहाँ पर date of birth हो सब चुपी कुछ है आप लोग रीट कर सकते हो तो आप लोग रीट कर सकते हो नेक्स education qualification दिया है तो 12th class pass out होना चाहिए सबसे बड़ा इसमें यही important है कि 12th अलोग के लिए रता एक चलमा तो 12th class pass out होना चाहिए या फिर equivalent होना चाहिए equivalent examination conducted by the state education board और university तो यहां पर दिया एर फोर्स के लिए अपला करना है naval wings of national defense academy and further 10 plus 2 carat entry scheme at the Indian naval academy तो यहां पर भी same physics chemistry mathematics होना चाहिए 10 plus 2 तो यहां पर जो एर फोर्स के लिए अपला करना है physics chemistry math होना चाहिए बड़ इसके पहले यहां पर दिया हुआ तो नेक्स्ट वाला sorry previous वाला army wing के लिए उसमें physics chemistry का requirement नहीं है तो यहां पर physics chemistry और mathematics requirement आईजा तो यहां पर अपलाइए उसके दिरू ही करेंगे next time पर देखो अगर यहां पर examination qualify होगा तो उसके बाद SSB interview होता है तो यह SSB interview तो यहां पर read कर सकते है search candidate who qualified SSB interview but could not produce matriculation 10 plus 2 or equivalent certificate in original at the time of SSB interview should forward duly self-attested photocopy to direct rate general of recruiting army HQ West block तो यहां पर इसा भी information दिया हुआ है आप लोग read कर सकते हो next time पर note 1 में दिया candidate appearing in 11th class exams are not eligible for this examination यहां पर प्रॉपर में आप एक note में वोग ने बता दिया कि जो 11th class में होगा उनको apply नहीं करना है तो आप्लाइं नहीं कर सकते है next और भी information दिया है यहां आप लोगर सकते हो इसका PDF note description में available रहेगा आप लोगर देख सकते हो physical standard यहां पर क्या क्या है requirement वहां पर दिया है next time पर fees की बात कर लेते है तो candidate और देखो यहां पर SST cast के लिए तो यहां पर note 2 में दिया हुआ है तो 100 rupees fees है ठीक है next यहां पर pay by cash अगर cash के तरूपे करना है तो इसके लिए यहां पर SBI का जो भी form branch के तरूप फिल करना हुआ आप लोग देख सकते हो ठीक है जिसका closing rate 27th June तिल 6 PM तक है next और भी information इसमें रेत कर सकते है next यहां पर दिया है certificate of eligibility of exemption is required to be obtained by all such candidates from the principles concerned individually and produced further verification at the time of SSB test or interview ठीक है अगर जो भी physical अगर कुछ है handicap रहेंगे तो उन के लिए यहां पर certificate required है ओके आफिर आफिर इससी कास्ट फॉर्म फिल कर रहें तुसके लिए भी next time पर आउट अप्लेस अभी mention ने प्रॉपर वे में कैसा अप्लाइ करना ठीक है तो यहां से आपलाइ कर सकते हो तो यहां से आपलाइ कर सकते हो तो यहां इन्फोर्मेशन next आपर यहां पर आपर नोटीस दिया है प्रती इंपोर्टेंट है application without the prescribed fee unless remission of the fees claimed is in parallel forever और incomplete application shall be summarily rejected ठीक है अगर आपलाइ कर दिया है अगर fees ने पही किया तो इसके लिए form reject हो सकते है तो अपलाइ यहां पर रिट कर सकते है next आपर the result of the written part of the examination is likely to be declared in the month of December 2022 ठीक है तो examination जो result रहेगा वो 22 में भी यहां पर declared किया जा सकते है next यहां पर देख लेते हैं यहां पर फर्म कैसे फिल करना वसके लिए एक वीडियो आएगा वीडियो आपर देख सकते हो फिर से लास्ट पर सब्मिशन और विद्रोल अप्लिकेशन गिवन है तीक है नेस्ट आपर टावलिंग अलान से अगर अगर असस्वी अगर इसम वालिफा होता है इस बीडियो आपर टावलिंग अलान से लिए जागा आपर देख बोटी प्रॉफर अन बताया यह आपर पर मांट और सौट सर्विस करके आपर प्रॉफर अन बताया किस टाप से टाप से रावलिंग अनूंस मिलेगा दाग अनूर्फर असे ट्रीर का टाप से डिके डिकेट मेल गा आख या फिर् बस के अफरेध हो गा doinा इनवी घंडीन आर्मी लिए अन्डेन ऐर फॉर्स और नुनहीं के लिए धिनो भी डिल्स आगे आपे लिए पो कि युपी डीना पलाओ द शुऌ तू हैं यहां पर सेलेक्शन प्रसेड़ से आं पर तू सेटेस लेक्षन प्रसेड़ वहाए मधद nestsने थिया में है निक्स्ट आपे श्केम फिशमीनेशन आप पर इसकस कर लेते हैं तियाहापे सिर्फ इपनेशन अपर आप इसकेम फिशमीनेशन दियाए पेंडिक सवन फर्म में धिया तियाहाप सबसे पले सब्जेट के नहीं दिया है mathematics और general ability test होगा जो कि फिर्स टो एन अफार करेगा और सेकंड वन होभी कितने टो एन अफार करेगा ओके निक्स्ट जो फर्स्ट यहां पर माक्स दिया होगा maximum marks 300 marks को होगा mathematics और general ability test 600 marks को होगा next ssb interview होगा जोगी 900 marks रहेंगे जिसके तीरों पर अगर qualify होता था आपर का selection हो जाएगा यहां पर एक और information दिया था इसके पहले अपर रेट कर सकते हो before training मैरी मतलब before training के पहले unmarried होने चाहिए मैरी नहीं कर सकते हो next यहां पर syllabus दिया हो algebra का first algebra में आपर जो भी यहां पर topic है वो topic के naming गीव है तो read कर सकते हो हो सब प्रब्लाव next यहां पर second maths का syllabus है second matrices and determine and third one is trigonometry fourth one analytical geometry of two or three dimensions तो देखो यह पूरा जो भी यहां पर syllabus है according to 12th यह यह पर differential calculus रहेगा six में integral calculus or differential equation next vector algebra statistics and probability यहां पर उसके सपर टॉपिक भी गिवेन है और सब्रेट कर सकते है और जो पर टूपिक होगा उसके इंदर English है ठीक है paper to 200 marks होगा जिसमें इंग्डिस होगा general knowledge होगा general knowledge के इतने है फॉर्णिट मास के लिए यहां पर फिस्ट का है पर टॉपिक गिवेन फिस्ट का जो ट्विल्थ का है सेम टॉपिक ही एक्चल में chemistry का भी गिवेन है जेनल साइन्स नेक्स्ट आपी section D जो रहते है उसमें history freedom moment के इत्सक्रा उसके बार में आपर गिवेन 25 15 10% इस वेट इस आप युण नेक्स आपे इंटेन इंटेलिजिएंट एंटेलिजिएंट एंट इंटेलिजिएंट इन परसलेटी टेस्ट रहा तो सेलेक्शन ओने वादी होगा वह त्या पर फिल करना वह फॉर्म का आपर इंफरमिशन गिवागा तिया प अपर फिल करके अपला करना है वहां पर क्याकर डॉकुमेंट रिक्वाइड है आपर कितना साइज चीए उससमें आपर दिया होगा नेक्स्ट कैसे फॉर्म फिल करना क्या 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 इंफरमेशन उससब के लिए वीडियो आएगा तो आप लोग चैनल के साथ बनने तो यह रहा है एंड ये टू का इंफरमेशन इंडियो का इंफरमेशन किस टाप से पाहिए किसमा सब मेने आप लगवाता है तो अब वहीं कि लिए इतने है चलो वीडियो करते हम है